बुलेट की रप्तार से दिख रही ये तस्वीर बुलेट ट्रेन के ट्रैक की है और ये कहीं और की नहीं भारत ने बन रही बुलेट ट्रेन के ट्रैक जिसे सेर किया है रेल मंत्रिय सुनी बैशनों ने बता दें कि मुंबई एहम्दाबाद बुलेट ट्रेन गल्यारा परियोजना के लिए 100 किलोमीटर तक पुल का निर्मार और 230 किलोमीटर तक खंबे लगाने का काम पूरा हो चुका है इस महत्वाकांची परियोजना के तर्थ निर्मार कारी कर रही नेशनल हाई स्पीड रेल कॉर्पोरेशन लिम्टेड ने यह जानकारी दी रेल मंतरी असुनी बैशनों ने इस संबंध में सोसल मीडिया एक्स पर एक बीडियो भी जारी किया एनचेस आरसियल के अनुसार इस पुल में गुजरात की छे नदिया यानी पलसार जिले के पास औरंगा, नौसारी जिले में पुर्वा, मिंधोला, अंबिका और बेगानिया पर पुल सामिल है एनचेस आरसियल ने बताया की बुलेट ट्रेन का प्रोजेक्ट कितना पूरा हुआ और योजना का पहला गर्डर 25 नौमबर 2021 को लगाया गया था और 6 महिने में यानि 30 जून 2022 तक एक किलोमीटर तक पुल तयार हो गया था इस साल 22 अप्रेल को 50 किलोमीटर पुल निर्मान का कार्य पूरा कर लिया गया और फिर इसके 6 महिने में 100 किलोमीटर तक पुल बना लिया गया उन्होंने बताया कि इसके अलावा परियोजना के लिए 250 किलोमीटर तक खंबे लगाने का काम भी हो चुका है और निर्मित पुल के किनारे सोर औरोध लगाने शुरू कर दिये गए हैं बता दें कि मुंबई एहमदाबाद हाई स्पीड रेल गल्यारा परियोजना की कुल लागत 1.08 लाग करोन रुपए आंचित की गई है ट्रेन के लगबग 2 घंटे में 500 किलो मिटर से अधिक के दूरी तै करने की उम्मीद है